दोसों वीवो के जो स्मार्टफोन्स होते हैं ये आम तोर पे अपना जो कैमरा है उसके लिए जाने जाते हैं ये जो नए स्मार्टफोन वीवो ने लाँच किया है इंडिया में ये है वीवो एक्स हंड्रेट सीरीज का ये है एक्स हंड्रेट और ये है एक्स हंड्रेट प्र तो ये जो स्मार्टफून्स है, इनकी जो कैमरा कॉलिटी है, ये देखिए ऐसी है, ऐसा लगता है जैसे कि DSLR कैमरास से आपने फोटो शूट किया है, बलकि जितने भी शॉट्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, खास करके कैमरा शॉट्स, वो मैंने इसी स्मा से देखने के बाद आप मैंसे काफी लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि ये जो स्मार्टफून्स है, क्या ये वाके में आज की तारीक में DSLR कामरास को टकर दे सकते हैं या नहीं, वेल, ये अब सब्जेक्टिव मैटर हो गया है, आज से दो या तीन साल पहले अगर के पास DSLR कैमरास है और ये ये यूजर्स हैं ये बेसिकली आटो मोड में ही फोटो शूट करते हैं, उनके पस महेंगे से महेंगा कैमरा है लेकिन आटो मोड यूज कर रहे हैं, अगर आप भी ऐसा करना चाहते हैं तो बहतर होगा क्या ये खरीदे क्योंकि ये आटो मोड मे बहतर कॉलिटी आपको देने वाला है कंपार टो DSLR, लेकिन अगर आप एक ऐसे वेक्ति हैं जिसे फोटोग्राफिक का नॉलज है और आप जादा करके मानल मोड यूज करते हैं, आपको पता है कि DSLR क्या क्या कर सकता है, वसे अफकोस अभी भी DSLR ये बहतर आप्शन है, ले आपको DSLR कैमराज में ही मिलते हैं, और वो एक मेजर रिजन है, जिसके लिए लोग DSLR कैमराज यूज करते हैं, अब देखे, DSLR कैमराज लोग क्यों खरीते हैं, यह जो कैमराज है, इन में एक तो बड़िया सेंसर होता है, बड़िया फोटोज ये शूट करता है, हाई आपके पास इस प्रकार के लेंसे हैं, आप जो लेंसे हैं, उसे एजिली चेंज कर पाएंगे, और बहुत सारे अलग अलग टाइप के MMK, मिलिमीटर के लेंसे आते हैं, कुछ प्राइम लेंसे होते हैं, और जूम लेंसे भी अविलेबल हैं, तो जो लेंसे जब आप इसे करते हैं तो जो कारेक्टरिस्टिक्स है फोटो के या फिर वीडियो के वह काफिया तक चेंज हो जाता है अब यह जो स्मार्ट फोन्च हुआ है इसके पहले बहुत सारे 85 और 100 मिल का उप्शन मिलता है यह वैसे यह जैसे कि DSLR कैमरा पर आप जो लिंसे उसे चेंज करते हैं और बेस चीज यह है कि यहां पर टैप करने से आपको पता चलता है कि जो लिंसे यह किस सिचुएशन में आप यूज कर सकते हैं जैसे कि जो 100 मिल है यह क्लोज अप के है वो चेंज करता है इस परकार के शॉट्स आप सिनेमाटिक मोड के साथ में शुट कर पाएंगे तो डेफिनिटली इसका जो कैमरा है वीवो एक्स हंडेट प्रो का यह नेक्स्ट लेवल का है और इसे खरीदने के बाद और खास करके अगर आपने DSLR कैमरा यूज किया कि मैंने जो मेरा डिजिटल कैमरा है DSLR कैमरा उसे मैंने घर पर ही रखा था इस स्मार्टफोन से ही मैंने सारे के सारे शॉट्स शूट किये हैं और मैं इसकी जो कॉलिटी है इससे बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस्ट हूँ अफ्कोर्स यह जो स्मार्टफोन है यह प्रीमि यह थोड़ा सा सस्ता है और यह जो मॉडल है यह थोड़ा सा महंगा है लेकिन अगर आपका बजेट अलाव करता है तो मैं डेफिनली सेजिस करूंगा कि आप यह जो वीवो एक्स हंड्रेट प्रो है इसके लिए जाएं इस स्मार्टफोन में 50 मेगापिक्सल 50 मेगापिक्स का सोनी आमेक्स 989 ओएस सेंसर यूज किया गया है इन दोनों ही हैं जो सेल्फी कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है वैसे दोनों ही स्मार्टफोन बढ़िया फोटो और वीडियो शूट करते हैं लेकिन सबसे जादा मैंने फोटो और वीडियो इस एक्स हंड़ेड प्रो से श शॉट करता है होंग कॉंग में बहुत सारे सन के शॉट किया था यह दिखें नाइट मोड है लो लाइट फोटोग्राफिक लिए नाइट मोड में भी आपको हंड़ेक्स का उप्शन मिलता है यह खास करके रात के समय अगर आपको मून शूट करना है तो उसके लिए बहु शूट करने वाले हैं लेकिन अभी भी बहुत सार ऐसे लोग हैं जो 1080p में वीडियो शूट करता है तो काफी अच्छा है 4K 60fps बहतर ऑप्शन है और यह खास करके cinematic portrait option भी दिया हुआ है यह क्या करता है कि cinematic style में वीडियो शूट करता है जो background है उसे blur करता है काफी interesting mode है और य जाएंगे लेकिन यहां पर खास करके अगर आप night mode में जाएंगे और यह जो option है इसे select करेंगे तो यहां पर आपको बहुत सारे filters के options मिलते हैं और यह जो option है यहां पर इसे अगर आप टाप करेंगे तो यहां पर ए आर planetary option है अब देखे यह बता रहा है कि Venus straight down है mercury यहां पर शौक है तो उसके लिए बहुत ही बड़ी option है astro portrait mode भी है और astro default भी है यह basically आपका जो काम है बहुत ही आसान बनाता है चलिए आपको कुछ samples दिखाता हूं तो यह कुछ shots है जो कि मैंने social लिटक्स पर भी share किया था काफी amazing photos shoot करता है अब बहुत कुछ डिपन करता है कि आप जो photos है किस mode में shoot करते है portrait mode में shoot करते है portrait में आपने कुछ सा bill mm का option यूज किया है या फिर photo mode में shoot करते है उसमें आपने कितना zoom in किया है basically depend करता है कि आपने composition कैसा किया हुआ है यह रिखे airport पर जब मैं land हुआ था तो वहाँ पर मैंने zoom feature यूज करके photos shoot किया था काफी amazing clarity है और यह जो shots है जब मैं Hong Kong airport से hotel के तरफ जा रहा था तो वहाँ पर मैंने shoot किया था tunnel के अंदर काफी amazing lighting थी उस समय और यह इतना बढ़िया आया है actually मैंने expect नहीं किया था कि इतना बढ़िया shot यह shoot कर सकता है यह देखे यहाँ पर मैंने portrait mode है वो यूज किया है और जो different mil के options है उन बस में shoot किया था मैं आपको जो best shots मैंने shoot किया है वो ही बताने वाला हूं in fact बहुत सारे है actually यह मैंने building का shot लिया है और यह काफी दूर से लिया हुआ है यह है sunset का समय काफी बढ़िया shades और colors वहाँ पर देखने को मिला था और जब sunset हो रहा था तो भी हमने काफी shots shoot किये थे in इस प्रकार के shots आप बढ़ी आसानी से shoot कर पाएंगा फोटो मोड में सिर्फ जूम इन करना है बहुत ही आसान है और रात का समय हो गया था तो वह जो प्लेस था वहाँ पर पूरा का पूरा जो city है वो दिख रहा था और रात के समय city light up होती है और यह देखिए low light shots काफी amazing है और अफकोस night mode में भी आपको zoom का option मिलता है तो overall जो camera है बहुत ही interesting है आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप DSLR मिस करने वाले हैं रात के समय हम टेहलने के लिए गए थे और वहाँ पर मैंने बहुत सारे night shots लिये है life of Hong Kong at night यह दिखिया ऐसा है और यह कुछ daylight shots है again amazing है zoom इसका बह को reconstruct करने की कोशिश करता है लेकिन अगर आप 60% या maximum 70% तर जाएंगे तो भी आपको काफी बढ़िया output बिल जाएगा 10x zoom best है और इसका जो colors यह reproduce करता है एकदम amazing है यह देखें यह building का shot मैंने लिया हुआ है एकदम जैसा यहाँ पर मुझे दिख रहा है वैसा ही building था काफी amazing है यह एक और काफी famous place है monster I think house और यहां पर भी काफी बढ़िया काम किया है इस वीवो के smartphone ने यह मैंने low angle shot shoot किया हुआ है यह कुछ random shots है अगें काफी interesting यह shot मैंने social networks पर share किया था यह भी काफी amazing आया हुआ है इसमें तो cinematic mode है उसे use करके आप cinematic style के photos shoot कर पाएंगे यह देखें और low light amazing है खास करके जो golden hour कहते है उस period में अगर आप photo shoot करेंगे तो आप खुद ही काफी impressed होंगे और हाली में मैं new year मनाने के लिए एक villa में गया था वहाँ पर मैंने यह photo shoot किया है ऐसा लग रहा है जैसे कि कि किसी professional studio में मैंने यह photos shoot किया है in fact जब मैंने कुछ shots लिये और मेर पोडोग्राफर बन गया था और यह official camera था new year का सबको इसकी जो quality है काफी amazing लगी unbelievable और यह देखे यह है video जो कि मैंने इसके साथ में ही shoot किया है videos भी बहुत ही बड़ीया shoot करता है और यह video है इससे मैंने share भी किया था करते बने तर बने डिये लिएवाव करते बने तर बने बने तर यह दिएएश्चानी कोलगनी और यह देखे जमेंगे भी करते है जुद से जो जब में रहे लिएश़िएप्या करते जुछ रब च्र विएवश्चानी बने डाव़ you मेफ जैने ऑे जान English पुम्प्परी स्ल जी Help जो मेफ जैने जाङ मेफ जैने जाइ למmy pitch that you know क्वाइई cel प्रल मेफ वालो प्रोंड के अदो एधसने एधसना एधसना वेर मिना एंप बाय बाय वेर मिना वेर मिना वेर मिना ठाड़्सा हutzार हो符ब काफी अमेजिंग कैमरा है एक्सिलेंट लेवल का कैमरा है इस कैमरे से मैंने कुछ शॉट किया है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ ये भी काफी बढ़िया काम करता है लेकिन मैं सेजिस्ट करूँगा कि आप प्रो के लिए जाए इसमें 5000 mAh की बैटरी है इसमें 5400 mAh की बैटरी है ये थोड़ा सा भारी है इसका वजन है 225 g और इसका वजन है तकरिबन 206 g ये जो हैंसेट है इसका कैमरे के मोडिल अगर अब देखें तो थोड़ा सा अलग टाइप का है जो डिजाइन है यहाँ पर जो सर्कुलर डिजाइन है दोनों ही स्मार्टफोन का ये काफी अलग है और नीचर से इंस्पार्ड है इसका जो कलर है मुझे काफी पसंद आया ये ब्लाकिश टाइप का है ये भी काफी अच्छा है अगर आप इसे हाथों में पकड़ते हैं तो आप महसूस कर पाएंगे कि इसका जो बैलन्स है वो यहाँ पर ज्यादा है मतलब कि ये परफेक्ली बैलन्स नहीं है लेकिन जब आप इसे हाथों में पकड़ेंगे तो आपको उसकी आदर पढ़ जाएगी दोनों ही handsets पर in-display fingerprint sensor दिया हुआ है और ये दोनों ही handsets पर in-display fingerprint sensor दिया हुआ है और ये दोनों ही handsets Molo display के साथ में आता है Full HD plus resolution दोनों ही smart phones पर curved display दिया हुआ है detail specifications के बार में जानकारी मैंने video के description में दिया हुआ है अब बात करते हैं hardware की खास करके यह जो X100 Pro है इस पर Vivo V3 chip उसकिया गया है Funtouch OS 14 run कर रहा है 16 plus 16 GB RAM बहुत जादा RAM और ROM combination दिया हुआ है 512 GB storage space है और ये Android 14 पर बेस्ट है इसमें Mediatek Dimensity 9300 octa-core processor यूज़ किया गया है और यह है Android 2 benchmark score वैसे इसका जो Android 2 benchmark score है यह आपको तकरीबन 20 lakh के आसपास भी मिल सकता है मुझे मिला तकरीबन 18 lakh के आसपास अगें डिपेंड करता है कि आप किस situation में इसे यूज़ कर रहे हैं लेकिन काफी बढ़िया score है इसमें जो hardware यूज़ के आगे है बहुत ही powerful है camera excellent level का है और यह fast charging support के साथ में भी आता है अगर आप इस पर games खेलना चाते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे यह stereo speakers के साथ में आता है entertainment के हिसाब से भी यह काफी पढ़िया है तो मैं यहाँ पर यह world war 2 game खेल रहा हूं जो की काफी बढ़िया चल रहा है इस पर in fact जो hardware है बहुत ही powerful है एंटिटू benchmark score से ही आप समझ गए होंगे प्लस जो display की quality है यह भी काफी बढ़िया है gaming के लिए यह एकदम perfect है प्राइजिंग के बात करें तो इसका pricing है 63999 और इसका pricing है 89999 अफकोर्स pricing higher side में है लेकिन दोनों ही smart phones amazing level के हैं